हेलो फ्रेंड्स, मैं शिवमंगल अपने SMK vertex career YouTube में आपका स्वागत करता हूं। आज मैं आप लोगों को संविधान के 50 महत्वपूर्ण क्वेश्चन कराने जा रहा हूं, जो सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे। तो चलते हैं अपने प्रश्न की तरफ। तो पहला प्रश्न है, भारत की संविधान सभा गठित करने का आधार क्या था? पहला ऑप्शन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रस्ताव, दूसरा ऑप्शन कैबिनेट मिशन प्लान 1946, तीसरा ऑप्शन भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947, चौथा ऑप्शन भारतीय डोमिनियन के प्रांतीय या राज्य विधानमंडलों के प्रस्ताव। तो इसका करेक्ट आंसर होगा कैबिनेट मिशन 1946। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में से वह शब्द कौन सा है जिसका समावेशन संविधान बयालीसवां संशोधन अधिनियम 1976 के माध्यम से नहीं किया गया था? समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, गरिमा, निष्ठा। तो इसका आंसर होगा गरिमा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नागरिक समता का आशय है कानून के समक्ष समता, अवसर की समानता, धन का समान वितरण, राज्य के मामलों में भागीदारी का समान अधिकार। तो इसका आंसर होगा कानून के समक्ष समता। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यसभा को भंग करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सक्षम है? राष्ट्रपति, सभापति राज्यसभा, लोकसभा या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाल अधिकारों पर संयुक्त राष्ट्र कन्वेंशन के अनुसार निम्नलिखित में से वह क्या है जो अधिकार नहीं है?
सामाजिक सुरक्षा, रोजगार, शोषण से संरक्षण, शिक्षा। तो इसका आंसर होगा रोजगार। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी न्यायाधीश को एक उच्च न्यायालय से दूसरे में स्थानांतरित करने का अधिकार निम्नलिखित में से किसको है? भारत के मुख्य न्यायमूर्ति, भारत के राष्ट्रपति, भारत का विधि मंत्री, केंद्रीय मंत्रिमंडल। तो इसका आंसर होगा भारत के राष्ट्रपति। नेक्स्ट क्वेश्चन, संसद के दो सत्रों के बीच निम्नलिखित में से अधिक से अधिक कितने समय का अंतराल दिया जा सकता है? चार मास, छः मास, आठ मास, नौ मास। तो इसका आंसर होगा चार छः मास। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिक्षा का विषय है संघीय सूची में है, राज्य सूची में है, समवर्ती सूची में है, अवशिष्ट विषयों में है। तो इसका आंसर होगा समवर्ती सूची में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यसभा में निर्वाचित सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी है? दो सौ पचास, दो सौ अड़तीस, दो सौ पैंतालीस, दो सौ अड़तालीस। तो इसका आंसर होगा दो सौ अड़तीस। नेक्स्ट क्वेश्चन, हर पाँच वर्ष के बाद वित्त आयोग का गठन कौन करता है? मंत्रिपरिषद, संसद, राष्ट्रपति, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। तो इसका आंसर होगा राष्ट्रपति। नेक्स्ट क्वेश्चन, संसद के दोनों सदनों का संयुक्त अधिवेशन कब बुलाया जाता है? केवल राष्ट्रीय आपातकाल की स्थिति में, जब एक सदन द्वारा पारित विधेयक दूसरे सदन द्वारा अस्वीकार कर दिया जाए, एक सदन द्वारा अनुमोदित कर दूसरे सदन द्वारा अस्वीकार कर लिया कर दिया जाए, या एक और तीन दोनों। तो इसका आंसर होगा एक और तीन दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य विधानसभा द्वारा पारित साधारण विधेयक विधान परिषद द्वारा अधिकतम कितनी अवधि तक विलंबित किया जा सकता है? एक महीना, छः महीने, तीन महीने, चार महीने। तो इसका आंसर होगा तीन महीने। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू किया जाता है जब राज्य का मंत्रिमंडल त्याग पत्र दे दे, राज्य के राज्यपाल की मृत्यु हो जाए, चुनावों की घोषणा कर दी जाए, राज्य का शासन संविधान के अनुसार न चलाया जा सके। तो इसका आंसर होगा राज्य का शासन संविधान के अनुसार न चलाया जा सके। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत सरकार से राज्यों को अंतरित संसाधन सांविधिक कहलाते हैं यदि वे ऋण के रूप में हों, योजना आयोग की सिफारिश पर हों, वित्त आयोग की सिफारिश पर हों, अनुदान के रूप में हों। तो इसका आंसर होगा वित्त आयोग की सिफारिश पर हों। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस राज्य ने सबसे पहले पंचायती राज अपनाया था? आंध्र प्रदेश, बिहार, गुजरात, राजस्थान। तो इसका आंसर होगा राजस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संसद किसी राज्य के नाम या सीमा में परिवर्तन कर सकती है सामान्य बहुमत द्वारा या पूर्ण बहुमत द्वारा या मत देने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत द्वारा या मत देने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत और सदस्यों की कुल संख्या के पूर्ण बहुमत द्वारा। तो इसका आंसर होगा सामान्य बहुमत द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, संघ लोक सेवा आयोग के सदस्यों को पद से हटाया जा सकता है दो तिहाई बहुमत से पारित प्रस्ताव के बाद संसद द्वारा या केंद्रीय मंत्रिपरिषद की सर्वसम्मत सिफारिश पर राष्ट्रपति द्वारा या सर्वोच्च न्यायालय द्वारा जांच और रिपोर्ट के आधार पर राष्ट्रपति द्वारा या केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण की सिफारिश पर राष्ट्रपति द्वारा। तो इसका आंसर होगा सर्वोच्च न्यायालय द्वारा जांच जांच और रिपोर्ट के आधार पर राष्ट्रपति द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संसद में कोई विधेयक प्रवर समिति को भेजा जा सकता है प्रथम वाचन के बाद, दूसरे वाचन के बाद, दूसरे वाचन के दौरान सामान्य चर्चा के बाद, या अध्यक्ष के विवेक से किसी भी अवस्था में। तो इसका आंसर होगा अध्यक्ष के विवेक से किसी भी अवस्था में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में राजनीतिक शक्ति का स्रोत है संविधान, संसद, संसद और राज्य विधानसभाएं या हम लोग अर्थात जनता। तो इसका आंसर होगा हम लोग अर्थात जनता। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक बार पूरे कार्यकाल के लिए चुने जाने पर कोई न्यायाधीश अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में कितनी अवधि तक काम करता है? पाँच वर्ष, छः वर्ष, नौ वर्ष या दस वर्ष। तो इसका आंसर होगा नौ वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन से अनुच्छेद आपातकालीन उपबंधों से संबंधित है? अनुच्छेद बत्तीस और दो सौ छब्बीस, अनुच्छेद तीन सौ पचास और तीन सौ इक्यावन, अनुच्छेद तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और तीन सौ साठ, अनुच्छेद तीन सौ पैंतीस, तीन सौ छत्तीस और तीन सौ सैंतीस। तो इसका आंसर होगा अनुच्छेद तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और तीन सौ साठ। नेक्स्ट क्वेश्चन, सदस्य सदस्य सॉरी संसद सदस्यों का देय वेतन और भत्तों का निर्णय किया जाता है राष्ट्रपति द्वारा, मंत्रिमंडल द्वारा, संसद द्वारा, वित्त आयोग द्वारा। तो इसका आंसर होगा संसद द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद जम्मू और कश्मीर राज्य को विशेष दर्जा देता है? तीन सौ चौबीस, तीन सौ ग्यारह, तीन सौ सत्तर, तीन सौ छप्पन। तो इसका आंसर होगा तीन सौ सत्तर, जो कि इस समय हटा दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संसद के दोनों सदनों का सत्रावसान करने का अधिकार किसके पास है? राष्ट्रपति के पास या उपराष्ट्रपति के पास या प्रधानमंत्री के पास या लोकसभा का अध्यक्ष के पास? तो इसका आंसर होगा राष्ट्रपति के पास। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से त्रिस्तरीय या तीन स्तरीय पंचायती राज प्रणाली सबसे पहले किसने अपनाई थी? बिहार या उत्तर प्रदेश या राजस्थान या मध्य प्रदेश? तो इसका सही आंसर होगा राजस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन, सामाजिक न्याय के उद्देश्य का उल्लेख भारतीय संविधान में कहाँ किया गया है? अनुच्छेद चौदह में या अनुच्छेद सोलह में या अनुच्छेद पंद्रह में या उद्देशिका यानी प्रस्तावना में? तो इसका आंसर होगा अनुच्छेद पंद्रह में। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत लागू आपात स्थिति के दौरान निम्नलिखित में से कौन से संवैधानिक उपबंध निलंबित रहते हैं? राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत या संशोधन प्रक्रियाएं या मूल अधिकार या न्यायिक समीक्षा? तो इसका आंसर होगा मूल अधिकार। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस आयु तक के बच्चों को किसी फैक्ट्री या खान या खतरनाक कामों में नियुक्त करने की मनाही है, यानी मना किया गया है? दस वर्ष के बच्चों को या बारह वर्ष के बच्चों को या चौदह वर्ष के तक के बच्चों को या सोलह वर्ष तक के बच्चों को? तो इसका आंसर होगा चौदह वर्ष तक के बच्चों को। नेक्स्ट क्वेश्चन, गोवध पर गोवध पर केंद्र सरकार को कानून बनाने का संवैधानिक अधिकार कहाँ निहित है? प्रविष्टि सत्रह अनुसूची सात में, सूची तीन पशुओं पर क्रूरता निवारण या अनुच्छेद दो सौ अड़तालीस के अंतर्गत अवशिष्ट शक्तियाँ या आपातकालीन शक्तियाँ या निदेशक सिद्धांतों में अनुच्छेद अड़तालीस। इसका आंसर होगा निदेशक सिद्धांतों में अनुच्छेद अड़तालीस। नेक्स्ट क्वेश्चन, नौकरियों और शैक्षिक संस्थाओं में समाज के कमजोर वर्ग के लिए आरक्षण उपलब्ध कराने हेतु केंद्र सरकार को संविधान का कौन सा प्रावधान अधिकार देता है? अनुच्छेद चौदह, अनुच्छेद सोलह, अनुच्छेद छियालीस या अनुच्छेद उन्नीस। तो इसका आंसर होगा अनुच्छेद सोलह। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के किस उपबंध ने केंद्र सरकार को सेवा कर लगाने और उसकी व्याप्ति बढ़ाने का अधिकार दिया? सूची फर्स्ट अनुसूची सात, सूची थ्री अनुसूची सात, अनुच्छेद 248 के अंतर्गत अवशिष्ट शक्तियाँ या आपातकालीन शक्तियाँ। तो इसका आंसर होगा अनुच्छेद 248 के अंतर्गत अवशिष्ट शक्तियाँ। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार एक राजनीतिक अधिकार है? स्वतंत्रता का अधिकार, चुनाव लड़ने का अधिकार, कानून के सामने समानता का अधिकार, जीवन का अधिकार। तो इसका आंसर होगा चुनाव लड़ने का अधिकार। नेक्स्ट क्वेश्चन, न्यायपालिका का मुख्य कार्य क्या है? कानून बनाना, कानून का निष्पादन करना, कानून का न्याय निर्णय या कानून को लागू करना। तो इसका आंसर होगा कानून का न्याय निर्णय। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन और भत्ते किसे प्रसारित किए जाते हैं? भारतीय रिजर्व बैंक को, भारतीय की आकस्मिकता निधि को, भारत की संचित निधि को, वित्त आयोग को। तो इसका आंसर होगा भारत के संचित निधि को। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान का अनुच्छेद 370 किस राज्य पर लागू होता है? नागालैंड, मिजोरम, मणिपुर, जम्मू और कश्मीर। तो इसका आंसर होगा जम्मू और कश्मीर, जो कि इस समय जम्मू और कश्मीर को केंद्र शासित प्रदेश में शामिल कर लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान का अनुच्छेद चौदह भारतीय नागरिकों को गारंटी देता है। कानून की, कानूनों की समान सुरक्षा की, कानून के सामने समानता की, आर्थिक संसाधनों के समान वितरण की, कानून के सामने समानता और कानूनों की समान सुरक्षा की। तो इसका आंसर होगा कानून के सामने समानता और कानून की समान सुरक्षा की। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय में संविधान का अनुच्छेद उन्नीस प्रदान करता है। छह स्वतंत्रताओं को, सात स्वतंत्रताओं को, आठ स्वतंत्रताओं को, नौ स्वतंत्रताओं को। तो इसका सही आंसर होगा छह स्वतंत्रताओं को।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में मूल अधिकार किस अधिकार के माध्यम से सुनिश्चित या सुनिश्चित किए गए हैं? समानता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, शैक्षिक और सांस्कृतिक अधिकार। तो इसका सही आंसर होगा संवैधानिक उपचारों का अधिकार। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित आधारों में से वह कसौटी कौन सी है जिस पर संविधान के अनुच्छेद पंद्रह में राज्य द्वारा भेदभाव वर्जित नहीं है? जन्म स्थान, प्रजाति, भाषा या जाति। तो इसका सही आंसर होगा भाषा। नेक्स्ट क्वेश्चन, उच्चतम न्यायालय और राज्य न्यायालयों के न्यायाधीशों को कौन हटा सकता है? राष्ट्रपति, संसद, संघीय मंत्रिपरिषद या उच्चतम न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश। तो इसका सही आंसर होगा राष्ट्रपति। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। राज्यसभा में राज्यों को प्रतिनिधित्व किस आधार पर दिया गया है? रा, सभी राज्यों की समानता, जनसंख्या के आधार पर, राज्य के विकसित सॉरी राज्य के विकास की स्थिति के आधार पर या जनसंख्या और विकास के आधार पर। इसका सही आंसर होगा जनसंख्या के आधार पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऐसे व्यक्ति को अदालत में पेश करने के लिए किसके गुम या हिरासत में होने की शंका हो, उच्च न्यायालय या उच्चतम न्यायालय की निम्नलिखित में से कौन सी रिट मांगी जाती है? परमादेश, अधिकार परीक्षा, बंदी प्रत्यक्षीकरण या उत्प्रेषण। तो इसका सही सही आंसर होगा बंदी प्रत्यक्षीकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन, संसद को भंग करने के लिए कौन सक्षम है? राष्ट्रपति, विपक्ष के नेता के सहमति से मंत्रिमंडल, संसद के दोनों सदनों में संकल्प द्वारा, कोई भी नहीं। तो इसका सही आंसर होगा राष्ट्रपति। नेक्स्ट क्वेश्चन, एमिकस क्यूरी एई कौन होता है? मुकदमेबाजी में किसी अंतरायक का वकील, न्यायालय का मित्र, जनहित में मुकदमा लड़ने वाला, प्रतिवादी का वकील। तो इसका सही आंसर होगा न्यायालय का मित्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, संसद में आधिकारिक विपक्षी समूह के रूप में मान्यता प्राप्त करने के लिए उसके कितने सदस्य होने चाहिए? कुल सदस्य संख्या का एक तिहाई या कुल सदस्य संख्या का एक चौथाई या कुल सदस्य संख्या का एक बटा छः भाग या कुल सदस्य संख्या का एक बटा दस भाग। इसका सही आंसर होगा कुल सदस्य संख्या का एक बटे दस भाग। नेक्स्ट क्वेश्चन, उच्चतम न्यायालय के न्यायिक पुनरीक्षण कार्य का क्या अर्थ है? स्वयं अपने निर्णय का पुनरीक्षण, देश में न्यायपालिका के कामकाज का पुनरीक्षण, कानूनों की संवैधानिक वैधता का परीक्षण, संविधान का आवधिक पुनरीक्षण। तो इसका सही आंसर होगा कानून की संवैधानिक वैधता का परीक्षण। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में अल्पसंख्यकों को मान्यता किस आधार पर दी गई है? धर्म के आधार पर, जाति के आधार पर, कुल जनसंख्या के साथ उस वर्ग की जनसंख्या के अनुपात के आधार पर या रंग के आधार पर। तो इसका सही आंसर होगा कुल जनसंख्या कुल जनसंख्या के साथ उस वर्ग की जनसंख्या का अनुपात के आधार पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, संसदीय व्यवहार में शून्यकाल दखल भारत में कब शुरू हुआ था? उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ बहत्तर या उन्नीस सौ बयासी। तो इसका सही आंसर होगा उन्नीस सौ बासठ। नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है, लेखानुदान का अर्थ है विनियोजन विधेयक पर विधायी स्वीकृति, वित्त विधेयक पर विधायी स्वीकृति, सीएजी द्वारा प्रस्तुत लेखों तथा लेखा परीक्षा की रिपोर्ट पर विधायी स्वीकृति या विनियोजन विधेयक के पारित होने तक अनुदानों के लिए मांगों के संबंध में व्यय करने के लिए विधायी स्वीकृति। तो इसका सही आंसर होगा विनियोजन विधेयक के पारित होने तक अनुदानों के लिए मांगों के संबंध में व्यय करने के लिए विधायी स्वीकृति। तो ये हुए आपके संविधान के 50 महत्वपूर्ण प्रश्न। तो कैसा लगा वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा एवं लाइक एवं शेयर तथा सब्सक्राइब जरूर करिएगा। हमें मोटिवेशन करने के लिए कमेंट ज़रूर करिएगा। Thank you.